नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने एक ऐसा बयान दिया है जिसे पढ़कर मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ और जब मैं आपको दिखाऊँगा शायद आप भी खुश ना हो। इसका कारण यह है कि व्लादिमीर पुतिन को हम बहुत ही तेज तर्रार नेता मानते हैं, जो किसी से नहीं डरता, जो अपनी बात को बहुत ही स्पष्टता से कहता है। ऐसे में हम पुतिन जैसे व्यक्ति से इस तरीके के बयान की तो उम्मीद कतई नहीं करते, जिसमें साफ तरीके से चीन के प्रति उनका झुकाव साफ झलक रहा है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं पुतिन के इस बयान को, साथ ही ये भी समझेंगे कि पुतिन इस तरीके की बयानबाजी क्यों कर रहे हैं। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, इन सब की शुरुआत होती है चीन के अंदर आयोजित हो रहे बीजिंग विंटर ओलंपिक 2022 की, जिसकी अब से कुछ घंटे पहले ओपनिंग सेरेमनी हुई है। तो इसी ओपनिंग सेरेमनी में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ साथ रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को भी शामिल होना था। तो इसी सेरेमनी में शामिल होने से कुछ घंटे पहले कुछ रिपोर्टर को उन्होंने इंटरव्यू दिया। उसी इंटरव्यू में पूछा यह गया कि जी अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों ने चीन में आयोजित हो रहे इस विंटर ओलंपिक का डिप्लोमेटिक बहिष्कार कर दिया है, इस पर आपकी क्या राय है? तो इस पर पुतिन ने यह कहा कि जो दुनिया के तमाम देश बायकॉट कर रहे हैं ओलंपिक का, ये सही नहीं है। ऐसे करके तो वो देश खेल और राजनीति को मिक्स कर रहे हैं, जबकि खेल और राजनीति अलग-अलग होनी चाहिए। और इतना ही नहीं, पुतिन ने आगे ये कहा कि जो तमाम देश ओलंपिक का बहिष्कार कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं ओलंपिक चार्टर के भी अगेंस्ट है। तो पुतिन यहाँ भी नहीं रुके, आगे उन्होंने ये कहा कि जिस तरीके से अब से तीन दिन पहले यूक्रेन के मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी कि यूएनएससी में वोटिंग के दौरान चीन पूरी दुनिया में अकेला देश था जिसने रूस के फेवर में वोट किया, उसी तरीके से इस बीजिंग ओलंपिक के दौरान रूस भी अकेला देश चीन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहेगा और चीन का समर्थन करेगा। और जो दुनिया के देश इसका विरोध कर रहे हैं उन्हें पॉलिटिक्स और स्पोर्ट को मिक्स नहीं करना चाहिए। जो स्पोर्ट है वो दुनिया को एकजुट लाने का एक रास्ता है। आप कहेंगे कि पुतिन ने गलत क्या कहा? भाई यही तो कहा कि पॉलिटिक्स और स्पोर्ट को मिक्स नहीं करना चाहिए, सही तो बात है, इसमें गलत क्या है? तो मैं भी कहूंगा कि हाँ सही बात है, लेकिन पुतिन को यहाँ पर दोगला नहीं बनना चाहिए था। ये बात सभी जानते हैं कि स्पोर्ट के अंदर यानी कि इस ओलंपिक के अंदर चीन वो देश है जो पॉलिटिक्स को ले आया है। आप जानते हैं कि अब से तीन दिन पहले इसी ओलंपिक की जब मशाल जलाई गई थी तो वो मशाल गलवान घाटी के अंदर हिंसा में शामिल चीनी सैनिक को पकड़ाई गई थी। ऐसे में पॉलिटिक्स पहले चीन लेके आया है और उसको जवाब देते हुए फिर भारत ने इस ओलंपिक का बहिष्कार किया है। ऐसे में मुझे लगता है कि पुतिन को यह बयान देने से पहले अपने दोस्त चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग को समझाना चाहिए था, वरना भारत तो इस ओलंपिक का बहिष्कार नहीं करने वाला था। लेकिन चीन ने वो घटिया हरकत करते हुए भारत और भारत के शहीदों का अपमान करने की कोशिश करी। और आप सभी जानते हैं कि जहाँ पर भारत के शहीदों की बात आती है, वहाँ पर तो हम ना रुपया, पैसा, डिप्लोमेसी कुछ नहीं देखते, वहाँ हम अपने शहीदों का सम्मान देखते हैं। हालाँकि इस पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much watching video.